तैयार। आज physics में मचाते हैं। तो क्या है भाई क्वेश्चन? वन पर्सन, ये, ये सारे कॉन्सेप्ट हमने नोट्स में कवर करे हैं ना, पर ये बहुत तगड़े हैं। वर्क पावर एनर्जी बहुत कॉन्सेप्चुअल चैप्टर है। अगर आप एससी वर्मा ढंग से कर लो ना, कुछ चैप्टर में एससी वर्मा जरूर करनी चाहिए, जैसे कि Newton laws of motion, work power energy, centre of mass, ये बहुत कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स हैं यार, बहुत कॉन्सेप्चुअल है ना, और इनमें गड़बड़ नहीं कर सकते। इनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो फिर physics में कहीं दिक्कत नहीं आती। तो one person says that the potential energy of a particular book kept in an almirah is 20 joule and the other says it is 30 joule. Is one of them necessarily wrong? No, both can be right. क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है there is nothing like absolute potential energy. तुम जैसे मैं कहूं मेरी potential energy अभी क्या है, तो अगर मान लो मेरा सेंटर मास यहां पर है, अगर अपन यहीं पे रेफरेंस लाइन मान लें तो मेरी potential energy जीरो है। मैं अभी जैसे वही सौवीं मंजिल पे हूं अभी राइट नाउ, है ना, है ना, तो जो इंसान बिल्कुल नीचे खड़ा है ग्राउंड पे, तो उसके हिसाब से मेरी potential energy बहुत ज्यादा है, एम जी एच हाइट मान लो बहुत ज्यादा हो गई ना, है ना। अब मान लो कोई आदमी है, एक पायलट है, पायलट है, एरोप्लेन में जा रहा है ऊपर से, वो कह रहा है मैं तो भाई रेफरेंस लाइन अपने लेवल पे मानूंगा। वो पायलट कह रहा है जहां पे जिस हाइट पे मैं हूं मैं उसको रेफरेंस लाइन मानूंगा। तो भाई वो कहेगा तो उसके रिस्पेक्ट में मैं नीचे हूं बहुत, तो उसके रिस्पेक्ट में मेरी potential energy नेगेटिव हो गई। तो भाई potential energy रेफरेंस लाइन पे डिपेंड करती है। ये बंदा कह रहा है कि भाई मेरी रेफरेंस लाइन ये है, ये बंदा बोल रहा है मेरी रेफरेंस लाइन तो भाई ये है, और मेरे रिस्पेक्ट में इसकी हाइट इतनी है तो इसकी potential energy होनी चाहिए 30 जूल। ये बंदा कह रहा है, ये बंदा कह रहा है नहीं भाई मेरी रेफरेंस लाइन तो मैं तो इसको रेफरेंस लाइन मानूंगा और मेरे हिसाब से इसकी potential energy 20 जूल होनी चाहिए। तो बोथ आर राइट। आप potential energy रेफरेंस लाइन पे डिपेंड करती है, कोई फर्क नहीं पड़ता ना। तो अब कुछ लोगों के मन में आएगा तो सर फिर मतलब potential energy कितनी भी हो सकती है? हाँ कितनी भी हो सकती है, ज्यादा potential energy मतलब कुछ भी नहीं होता। तो ये सब तुम्हारे मन के डाउट होते हैं, ये तुम्हारे मन के डाउट होते हैं। इंडियन नाइन टेन में बहुत गलत तरीके से पढ़ाए जाते हैं ये कॉन्सेप्ट, मतलब गलत ही पढ़ा दिए जाते हैं, बुक्स में ही गलत होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं ना। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारी physics पे कोई फर्क नहीं पड़ता ना। पर अगर तुम्हारे मन में अभी कोई डाउट आ रहा है तो अगला क्वेश्चन उसको भी क्लियर कर देगा। आओ, A book is lifted from floor and is kept in an almirah, है ना। तो भाई तुमने इस फ्लोर से निकाली, मान लो इस फ्लोर से इधर थी मान लो बुक, है ना, इधर से निकाल के तुमने इस हाइट पे ले गए बुक को, इधर पे निकाल के ऐसे रख दी तुमने बुक को, मान लो इस हाइट पे रख दिया यहां से उठा के ना। A book is lifted from the floor and is kept in an almirah. One person says that the potential energy of the book is increased by 20 joule and the other person says it is increased by 30 joule. Is one of them necessarily wrong? Yes.
यस, बिल्कुल उनमें से एक पक्का गलत है, पक्का झूठ बोल रहा है। Potential energy, absolute potential energy जैसी कोई चीज नहीं होती, पर change in potential energy fixed होती है। अगर बुक यहां पे गई है, फर्क नहीं पड़ता, फर्क नहीं पड़ता आपने रेफरेंस लाइन कहां मानी है, चेंज इन potential energy दोनों के हिसाब से सेम होगा। करके दिखा देता हूं, आ जाओ आ जाओ, अभी करके दिखा देता हूं। मान लो ये बंदा कह रहा है, इन दोनों में से एक झूठ बोल रहा है पक्का है। देखो ये बंदा कह रहा है भाई मेरी रेफरेंस लाइन ये है, हमने कहा बहुत अच्छी बात है, और वो बोल रहा है भाई हाइट, ये हाइट मान लो, ये हाइट मान लो कितनी माननी है, कितनी माननी है, हाइट मान लो एच है। तो इस बंदे के हिसाब से कह रहा है भाई change in potential energy M G H होगा। हमने कहा बहुत अच्छी बात, इस बंदे ने अपनी रेफरेंस लाइन यहां पे मानी थी। ये वाला बंदा कह रहा है नहीं भाई मैं तो अपनी रेफरेंस लाइन अलग मानूंगा, मैं इधर नीचे खड़ा हूं, मेरे हिसाब से this is the reference line. तो हमने कहा बहुत अच्छी बात है। तो अब इससे पूछा भाई potential energy कितनी होगी, तो ये कह रहा है कि भाई मेरी फ्रेम में तो इसकी हाइट एच वन है, मेरी फ्रेम में तो इसकी हाइट एच वन है। हमने कहा बहुत अच्छी बात है, और ये वाली हाइट मान लो एच टू है, है ना, ये वाली हाइट मान लो एच टू है, है ना, ठीक है। एक काम करो इसी को अकेला मान लो, दो दो क्यों डिफाइन करनी है, यहीं पर कट जाएगा ना सब। ए, ओए हाँ, तो इसने कहा मान लो ये वाली हाइट मान लेते हैं एच डैश है ना, तो बुक तुम्हारी इनिशियली यहां पर थी और फाइनली यहां पे पहुंची है ना। तो इसकी फ्रेम में देखते हैं चेंज इन potential energy कितना हुआ इसके हिसाब से। तो change in potential energy is U final minus U initial. तो इसकी फ्रेम में फाइनल फाइनल, तो ये क्या हो जाएगा पहले M G into H final minus H initial है ना। तो बताओ इसकी फ्रेम में फाइनल हाइट कितनी है, इसकी फ्रेम में इसकी रेफरेंस लाइन के हिसाब से बुक की फाइनल हाइट कितनी हो गई, एच प्लस एच, ये एच डैश है मान लो, H dash, H dash plus H is the final height. और इसकी फ्रेम में, इसकी इस फ्रेम नहीं सॉरी रेफरेंस लाइन, फ्रेम तो दोनों की सेम है, रेफरेंस लाइन, इसकी रेफरेंस लाइन में इनिशियल हाइट कितनी थी बुक की, एच डैश। लोग कट गया ना, फिर से एमजीएच आया, समझे। Potential energy रेफरेंस लाइन पे डिपेंड करती है, चेंज इन potential energy नहीं करती, वो हर एक के हिसाब से सेम होगी। तो दोनों अगर वो, अगर बुक को उठा के यहां से यहां पे रखा तो अगर एक के रिस्पेक्ट में 20 जूल बढ़ी है तो दूसरे के रिस्पेक्ट में भी 20 जूल ही बढ़ेगी, चाहे कुछ भी कर लो। तो इन दोनों में से पक्का एक wrong है, है ना, समझ में आई बात। तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है।